Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. तो आज हम लोग लास्ट जो पोर्शन हम लोग कर रहे थे height and distance chapter number 12 RD Sharma objective type question, उसी को कंटिन्यू करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट में हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 13 तक कर लिया था, आज क्वेश्चन नंबर 14 से स्टार्ट करेंगे। तो जितने लोग पहली बार चैनल पे आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना नए वीडियो के अपडेट के लिए, और अगर लास्ट तक वीडियो देखते हो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर, जरूर कर देना। ओके, चलो तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 14। 14 क्या था? Angle of elevation of a cloud from a point h metre above the lake is theta. The angle of depression of its reflection in the lake is 45 degree. The height of the cloud is. तो अगेन क्लाउड बेस्ड क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 11 में भी हमने ये क्वेश्चन किया था, ठीक है। तो जो हमने क्वेश्चन नंबर 11 में किया था एग्जैक्टली वही क्वेश्चन है, बस यहाँ पे वैल्यू चेंज है, ठीक है। तो जितने लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, फर्स्ट पार्ट देखो, एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है, बस वैल्यू चेंज है, ठीक है। तो उसने क्या कहा है, कोई एक क्लाउड है, क्लाउड की बात हुई है, मान लो ये लेक है, ठीक है। तो लेक से क्लाउड का एलिवेशन एच मीटर अबव, तो लेक से पहले तुम एच मीटर अबव गए, ठीक है। क्लाउड मान लिया यहाँ कहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ से इसका एंगल ऑफ एलिवेशन की बात करता है, वो कितना है, थीटा एंगल। तो ये हमने यहाँ पे एक ट्रायंगल बना दिया, ये थीटा है, ठीक है, और ये वैल्यू एच है, ए बी। ये फिगर मैं पहले बना चुका हूँ क्वेश्चन नंबर 11, जाके देखो फर्स्ट पार्ट, एग्जैक्टली वही चीज़ कर रहा हूँ मैं। अब उसका रिफ्लेक्शन, तो रिफ्लेक्शन क्या होगा, अगर मान लो ये डिस्टेंस मैंने एच मान लिया, इसको वाई मान लिया, ठीक है, A B C D E. तो ये जो लेक है, ये लेक, ये मान लो लेक का सरफेस है, बी ई जो लेक का सरफेस है वो एज अ प्लेन मिरर काम करेगा। तो जो ऊपर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या है, Y plus H. Object distance जो है वो वाई प्लस एच है, याद रखना, ठीक है। तो Y plus H image distance भी होगा जो नीचे बनेगा, ठीक है। तो ये होगा तुम्हारा वाई प्लस एच, कहाँ से, पॉइंट ई से, मान लीजिए पॉइंट एफ है, इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन उसी पॉइंट से, ठीक है, उसी पॉइंट से 45 डिग्री है। तो ये फिगर हम लोग पहले भी देख चुके हैं क्वेश्चन नंबर 11 में, मैं बार बार बोल रहा हूँ ताकि वहाँ देख सकते हो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हमने ए डी को एक्स मान लिया जो कि बी के इक्वल होगा, तो उसने कहा है height of the cloud, height of the cloud मतलब वाई प्लस एच निकालना है, हाइट ऑफ द क्लाउड मतलब वाई प्लस एच निकालना है। तो देखो निकालते हैं। तो हमने क्या किया, हमने कोई भी जो भी राइट एंगल ट्रायंगल है उसमें हम काम करते हैं height and distance चैप्टर में। तो राइट एंगल ट्रायंगल ढूंढो, उसमें काम करो। तो ट्रायंगल ए बी सी की बात करते हैं, triangle A D C, A D C में ये थीटा एंगल है, ठीक है, ये थीटा एंगल है, थीटा एंगल के सामने ये तुम्हारा हो जाएगा परपेंडिकुलर और थीटा एंगल के साथ वो हो जाएगा बेस। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, tan theta is equal to Y upon X, ये आ गया। तो कहने का मतलब यहाँ से जब इसको सिंप्लीफाई करोगे x tan theta is equal to y, तो x की वैल्यू आ जाएगी y अपॉन टेन थीटा, तो y कॉट थीटा। तो हमने वन अपॉन टेन थीटा को कॉट थीटा बोल दिया, ठीक है। अब एक और ट्रायंगल बच गया, triangle A D E, A D F, ये पॉइंट एफ है तुम्हारा। तो ट्रायंगल ए डी एफ की बात करते हो, ट्रायंगल ए डी एफ, तो ट्रायंगल ए डी एफ में क्या हो जाएगा, टेन फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव के सामने ये डी एफ, डी एफ की लेंथ क्या हो जाएगी, H plus Y plus H, H plus Y plus H, मतलब two H plus Y upon A D, A D कितना है, एक्स। तो क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर यहाँ पे हो गया H plus Y plus H, मतलब डी से लेके एफ तक वो परपेंडिकुलर है, और बेस हो गया ए डी जो कि एक्स है। तो इसको सिंप्लीफाई किया, टेन फोर्टी फाइव वन हो गया, तो x, x is equal to two H plus Y, ठीक है। एक्स क्या है, वाई कॉट थीटा, तो वाई कॉट थीटा एक्स का रख दिया, इस वाई को यहाँ ले गए, minus Y is equal to two H, Y common ले लिया तो ये आ गया cot theta minus one is equal to two H. तो यहाँ से बेसिकली वाई की वैल्यू क्या आ गई, two H upon cot theta minus one, ये वाई की वैल्यू आ गई। हमें क्या चाहिए, हमें तो वाई प्लस एच चाहिए, जो हाइट ऑफ क्लाउड है लेक से वो क्या है, वाई प्लस एच मतलब सी, तो हम वाई प्लस एच निकालते हैं। तो देखो अब वाई प्लस एच निकालने जाओगे, देखो ऑप्शन जो है ना वो कॉम्बिनेशन ऑफ एंगल के फॉर्म में है, बेसिकली ये इस, इस साल के सिलेबस में है नहीं, ठीक है, लेकिन मैं बता देता हूँ यहाँ पे हुआ क्या। ऑप्शन तुम लोग का मैच बहुत लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा इस क्वेश्चन में, ऑप्शन मैच नहीं कर रहा होगा, class 10 के हिसाब से नहीं है, क्लास 11 के हिसाब से है यहाँ पे जो एंगल यूज़ हुआ है, ठीक है। अब देखो, अब हमें क्या चाहिए, क्लाउड की हाइट, वो है सी, सी मतलब वाई प्लस एच, वाई कितना हो गया two H upon cot theta minus one plus H. इसको हमने सिंप्लीफाई किया, एच कॉमन ले लिया, ये हो गया two upon cot theta minus one और ये प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। सिंप्लीफाई किया इसको, एच बाहर है तो two plus cot theta minus one upon, ठीक है, कॉट थीटा माइनस वन, तो ये आ गया एच, ऊपर आ गया cot theta plus one upon cot theta minus one, ठीक है। अब देखो या तो कॉट के फॉर्म में कोई आंसर मैच नहीं कर रहा, ठीक है, तो हमने क्या किया इसको टेन में चेंज किया। देखो अब मान लो टेन में तुम लोग ज़्यादा समझ में आएगा, मैं टेन में चेंज करता हूँ, तो ये हो जाएगा एच, ये कॉट थीटा हो जाएगा वन अपॉन टेन थीटा, plus one upon ये कॉट हो जाएगा one upon tan theta minus one. Simplify किया एच, ये हो गया वन प्लस टेन थीटा, और यहाँ जो अपॉन टेन थीटा है वो इस वाले अपॉन टेन थीटा से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हो जाएगा वन माइनस टेन थीटा ये, ठीक है। तो यहाँ जो ये जो टेन थीटा था एलसीएम के बाद वो इस टेन थीटा के एलसीएम के बाद कैंसिल आउट हो जाएगा, इसलिए डायरेक्टली आ गया। तो one plus tan theta upon one minus tan theta, ठीक है। अब ये जो वैल्यू होती है बेसिकली ना, ये वैल्यू होती है हमारी टेन फोर्टी फाइव प्लस थीटा की, ठीक है। ये जो वैल्यू मैं यहाँ पे लिखी हुई है क्लास इलेवन में पढ़ोगे, ये होती है वैल्यू एक्चुअली tan forty five plus theta की, ठीक है। तो ये तुम्हारा आ जाएगा h tan forty five plus theta. तो हाइट ऑफ क्लाउड मतलब वाई प्लस एच जो है, ये एच एच मत काटना, वो वाई की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। एच एच काटना मत, वो वाई की वैल्यू आ जाएगी। हमें वाई प्लस एच क्लाउड की हाइट आ गई h tan forty five plus theta, जो कि ऑप्शन ए मैच कर रहा है, ठीक है। अगेन क्या होता है, टेन फोर्टी फाइव प्लस थीटा का जो फॉर्मूला है, मतलब टेन ए प्लस बी वो होता है टेन ए, जो टेन ए प्लस बी लिख लो, टेन ए प्लस बी वो होता है tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. ये नेक्स्ट ईयर पर हो गए, इसी चीज़ को यहाँ यूज़ किया गया है। तो ये ए यहाँ पे 45 है, बी यहाँ पे थीटा है, रख के देख लो टेन फोर्टी फाइव प्लस थीटा, इसको सॉल्व कर लो इस वाले फॉर्मूले से, यही आएगा one plus tan theta upon one minus tan theta. Clear है, समझ में आ गया होगा। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 15 पे। 15 पे क्या है, a tower subtend an angle of 30 degree at a point on the same level as its foot. At a second point h meter above the first, the depression of the foot of the tower is 60. Okay, देखो पहले तुमने क्या किया, तुमने पहले बेस बना ली, ठीक है। तो tower subtend an angle 30 degree, okay. देखो किसी पॉइंट से टावर जो है 30 डिग्री एंगल सबटेंड कर रहा है, ठीक है, ए बी सी, क्लियर है। हाँ, इसको मान लिया वाई। अब इसी पॉइंट से, ठीक है, हमें कितना ऊपर जाना है, इसी पॉइंट से h metre above the first, इसी पॉइंट से h metre above the first, the angle of depression ये जो बना है ये है तुम्हारा 60 डिग्री, ये बोल रहा है ये फिगर के अकॉर्डिंग। तो ये सी डी मान लो, इसको एच मान लो। तो हाइट ऑफ द टावर, तो हाइट ऑफ द टावर मतलब वाई की वैल्यू पूछ रहा है, तो एच के टर्म में आएगी। तो अगेन दो ट्रायंगल दिख रहा है हमें, ट्रायंगल बी सी डी और ट्रायंगल ए बी सी, इन दोनों में काम करेंगे, ठीक है। बी सी को हमने एक्स मान लिया, जो ट्रायंगल ए बी सी में काम करेंगे, ठीक है, ट्रायंगल ए बी सी में, तो वो तुम्हारा हो जाएगा टेन थर्टी वो हो जाएगा वाई अपॉन एक्स, वो हो जाएगा वाई, ठीक है, वाई अपॉन एक्स। तो टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है basically one upon root three, tan thirty होता है वन अपॉन रूट थ्री। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी तुम्हारे पास वाई रूट थ्री, ये एक्स की वैल्यू आ गई, ठीक है, सिंप्लीफाई कर लेना। अब एक एंगल है सिक्सटी, ट्राइंगल बी डी सी, तो ट्राइंगल बी डी सी में जब काम करोगे तो टेन सिक्सटी क्या हो जाएगा, टेन सिक्सटी हो जाएगा इसके सामने h upon x, tan sixty root three, x, x की value y root three is equal to h, तो root three into root three, three y is equal to h, तो वाई की वैल्यू एच अपॉन थ्री, तो h upon three option C, तो वाई की वैल्यू आ गई एच अपॉन थ्री, ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, सिंपल क्वेश्चन था, बस फिगर बन गया तो तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। मेन काम, मेन काम जो है इस चैप्टर में तुम्हें फिगर ही बनाना है, अगर डायग्राम बन गया तो क्वेश्चन तुम्हारा सॉल्व हो गया, ठीक है। चलते हैं सिक्सटीन पे। तो सिक्सटीन क्या है, it is found that on walking x metre towards chimney in horizontal line through its base. Okay चलो, कोई चिमनी है ए बी, हाइट मान ली एच, तो क्या हो रहा है, it is found on walking x metre towards the chimney horizontal line through its base, the elevation top changes from thirty to sixty degree. मतलब यहाँ पे अभी थर्टी डिग्री था, मान लो पॉइंट सी है, यहाँ से हम यहाँ तक आ गए पॉइंट डी, कितना वॉक किया हमने एक्स, तो ये एलिवेशन चेंज हो गया सिक्सटी पे। तो मैंने पहले भी कहा है अगर जितना बेस के साइड मूव करोगे, अगर ऊपर का पॉइंट फिक्स है तो क्या होता है, एंगल ऑफ एलिवेशन चेंज होता है और बेसिकली वो बढ़ता है। सिक्सटी हो गया, तो इसको हमने मान लिया वाई बी डी को, ठीक है। हमें क्या निकालना है, हाइट एच निकालना है। तो अगेन दो ट्राइंगल में कॉन्सेप्ट लगाएंगे, तो पहले लगा दिया ना ट्राइंगल ए बी डी, तो ट्राइंगल ए बी डी में काम कर लो। ट्राइंगल ए बी डी में टेन सिक्सटी, सिक्सटी के सामने परपेंडिकुलर एच, तो मैं ठीक है मैं उस चीज़ को लिख नहीं रहा हूँ A B upon B D perpendicular upon hypotenuse perpendicular upon base, मैं बोलते जा रहा हूँ, समझते जाओ, ठीक है। इतना मैं MCQs कर रहे हैं ना, इतना लिखने की जरूरत नहीं है। एच अपॉन बेस क्या है वाई, टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री, तो बेसिकली यहाँ वाई की वैल्यू हो गई, ये होता है रूट थ्री, तो यहाँ रूट थ्री रखोगे वो एच के नीचे आ जाएगा, एच अपॉन रूट थ्री, ठीक है। तो वाई की वैल्यू आ गई। अब ट्राइंगल ए बी सी में काम कर लो, तो ट्राइंगल ए बी सी में काम करो, तो ए बी सी में क्या हो जाएगा टेन थर्टी, वो हो जाएगा एच अपॉन ये total distance y plus x base, tan thirty one upon root three y plus x, y हमें x के फॉर्म में लिखना, y चाहिए, y plus x is equal to h, root three को h के साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो y की वैल्यू कितनी है h upon root three plus x is equal to root three h. इसको सिंप्लीफाई किया, यहाँ पे एलसीएम ले लिया तो h plus root three x और इस रूट थ्री को इससे मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो जाएगा थ्री एच, एच माइनस हुआ तो root three x is equal to three h minus h two h, इस एच को यहाँ माइनस किया टू एच, तो एच की वैल्यू आ गई root three x upon two, root three x upon two, मतलब ऑप्शन सी यहाँ पे मैच कर रहा है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। ठीक है, तो एक बार देख लेना सही से कैलकुलेशन वगैरह, ऑप्शन सी आ रहा है root three by two x, clear है। सिंपल दो ट्रायंगल बना, दोनों ट्रायंगल को यूज़ कर लो, सिंपल सी बात है। तो जहाँ जहाँ जो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है उसको यूज़ करते जाओ, क्वेश्चन सॉल्व होता जाएगा। चलते क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। सेवनटीन में क्या है, the length of a side of a tower standing on a level ground is found to be two x metre longer when the sun angle of elevation is thirty degree then it was forty five degree, the height of the tower is. देखो अब वो क्या कह रहा है, the length of the side of a tower standing on a level ground, कोई टावर होगा किसी ग्राउंड पे खड़ा है मान लो ये, ठीक है, ए बी सी, तो वो कह रहा है कि is found to be two x longer metres when the sun elevation is thirty degree then which is forty five degree. मतलब सन किसी, सन का एलिवेशन किसी टाइम पे फोर्टी फाइव डिग्री था, उस टाइम जो शैडो बन रहा था, ठीक है, तो उससे बड़ा शैडो जब एंगल ऑफ एलिवेशन सन का थर्टी डिग्री हो गया तब बन रहा है, और कितना बड़ा, टू एक्स मीटर लॉन्गर। तो मान लो अगर यहाँ पर भी अभी मान लो वाई बन रहा था फोर्टी फाइव पे, टावर का हाइट एच है, तो इसी टावर का मैं साइड बना रहा हूँ, इसी टावर का, ठीक है, ए बी सेम टावर है एच, अब एंगल ऑफ एलिवेशन थर्टी डिग्री हो गया, तो ये जो पहले क्या था साइड ऑफ बी सी, तो अब मान लो B C dash, B C dash हो जाएगा वो वाई प्लस टू एक्स है, पहले वाले से टू एक्स लॉन्गर है ये, ठीक है, ये कह रहा है। तो ठीक है, दो अगेन दो, दो ट्रायंगल मिल गया, मैं दोनों को यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो मान लो तुमने यूज़ किया पहले ट्रायंगल ए बी सी, तो ए बी सी में tan forty five is equal to h upon base y, तो y is tan forty five की वैल्यू वन होती है, y is equal to h. और यहाँ पे triangle A B C dash में, ए बी सी डैश में तुमने यूज़ किया टेन थर्टी, सामने h, हमें h निकालना है तो h को तो रखोगे upon y plus two x और x के फॉर्म में, क्योंकि y तो कुछ गिवन नहीं क्वेश्चन में। तो यहाँ पे y is equal to h है, टेन थर्टी की वैल्यू वन अपॉन रूट थ्री, तो one upon root three, y is equal to h, तो इस y को हमने h लिख लिया plus two x is equal to h, इस h को यहाँ मल्टीप्लाई किया तो h plus two x is equal to root three h, इस h को यहाँ सब्ट्रैक्ट किया तो two x is equal to h common ले लिया, सॉरी रूट थ्री माइनस वन। ये कैसे हुआ, इस h को यहाँ लेके गए तो माइनस एच, एच कॉमन लिया रूट थ्री माइनस वन, तो h की वैल्यू आ गई two x upon root three minus one. ठीक है, तो अब ऑप्शन तो मैच नहीं कर रहा, तो मतलब हो सकता है रेशनलाइज किया गया हो, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे रेशनलाइज कर लेंगे इसको। रेशनलाइज करोगे तो h की वैल्यू कितनी है two x upon root three minus one, तो मल्टीप्लाई किया root three plus one upon root three. बहुत बार होगा तुम्हें ऐसा कि रेशनलाइज करना पड़ता है, इस चीज़ का ध्यान रखना अगर ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है। तो नीचे क्या बन गया a plus b a minus b, तो ऊपर तो हो गया two x root three plus one और नीचे हो गया रूट थ्री का स्क्वायर, मतलब a minus b a plus b. ठीक है, तो ये होता है a square minus b square, जहाँ पे ए रूट थ्री है और बी वन है, तो ए स्क्वायर मतलब रूट थ्री का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर, तो ये तुम्हारा हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, मतलब three minus one is equal to two, तो नीचे टू आ जाएगा, ये कैंसिल आउट, तो x times root three plus one option A, तो सेवनटीन का यहाँ पे ऑप्शन ए मैच कर रहा है। क्लियर है, सिंपल क्वेश्चन था, डिफिकल्ट नहीं था, बस दो फिगर बनाओ क्वेश्चन सॉल्व करो, समझ में आ गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन पे। एटीन में क्या कह रहा है, two poles of a meters apart and height of one is double that of other if the one middle point of joining the their feet. ये पहले किया हुआ है, कौन सा क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो, जो एटीन है वो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो हमने कर रखा है, एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है। ठीक है, तो मैं इसको रिपीट नहीं कर रहा हूँ, टाइम वेस्ट होगा। तो जितने लोगों को नहीं आता है प्रॉब्लम है वो फर्स्ट पार्ट देखो क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ठीक है, तो ये जो एटीन है ना क्वेश्चन नंबर एटीन, ये एग्जैक्टली सेम है क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। तो किसी को प्रॉब्लम है तो फर्स्ट पार्ट देख लेना, फर्स्ट पार्ट का लास्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टीन मैंने किया है, एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है। ठीक है, तो मैं इसको लीव कर रहा हूँ, आगे बढ़ रहे हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे। नाइनटीन क्या है, the top of the two poles of height sixteen metre and ten metres are connected by a wire of length L metres. The wire, देखो इस ये क्वेश्चन भी किया हुआ है, बस वैल्यू चेंज है। क्वेश्चन नंबर एट, अगर क्वेश्चन नंबर एट देखोगे तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, अगर नाइनटीन की बात कर रहे हैं तो ये किया हुआ क्वेश्चन है, कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट। फिर भी मैं कर दे रहा हूँ इस क्वेश्चन को। टू पोल्स, दो पोल है, एक की हाइट सिक्सटीन है, एक की टेन है, तो एक की हाइट टेन है, एक की सिक्सटीन है, और दोनों के टॉप को स्ट्रिंग से अटैच किया गया ये, और ये है एल, ये निकालना है हमें, तो ये हमने ज्वाइन कर दिया, और ये जो एंगल ऑफ एलिवेशन बोला है, जो भी एंगल बन रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है, if the wire makes an angle 30 degree with the horizontal, तो हॉरिजॉन्टल तुम्हारा ये हो गया, इसके साथ 30 डिग्री, क्लियर है। और ये 10 है बी सी, तो डी ई भी 10 हो जाएगा। टोटल कितना है, टोटल हमारा है 16 मीटर, तो ये पार्ट कितना हो गया 6 मीटर, इसको मान लिया एफ। तो अब देखो ट्राइंगल बी एफ ई में हमें हाइपोटेन्यूज निकालना है और थीटा एंगल के सामने का साइड परपेंडिकुलर गिवन है, तो पी और एच कहाँ यूज होता है, साइन में, तो इसमें यहाँ पे साइन 30 लगा दो। जब साइन 30 लगाएंगे तो वो हो जाएगा परपेंडिकुलर, मतलब 6 अपॉन हाइपोटेन्यूज मतलब बी एफ जो कि एल के इक्वल है। साइन 30 हाफ, इस एल को यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया इज इक्वल टू 6, तो एल की वैल्यू हो गई टू इंटू सिक्स ट्वेल्व, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा 12 मीटर, ठीक है। तो 19 का आ जाएगा ऑप्शन सी 12 मीटर, क्लियर है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सिंपल क्वेश्चन था, कुछ था नहीं करने को। नेक्स्ट है, आ, if a, if a 5 metre tall girl stand at a distance of 3 meter from a lamp post and cast a shadow of length 4.5 meter on the ground, then the height of the lamp post is. Okay. देखो होता क्या है, कोई एक लैम्प पोस्ट है, ठीक है, ए बी। अब कोई लड़की है, अ गर्ल, मानो यहाँ खड़ी है, अब ये तो सब बेस पे ही होगा ना ऐसे, ठीक है। तो अब क्या होगा, लाइट जो शैडो बनाएगा वो यहीं से लाइट आएगी, इसके बॉडी से पड़ के ऐसे बनेगी लाइट शैडो, तो ये शैडो बनेगा इसका, ठीक है। फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है तो इसमें इतना घुस नहीं रहा हूँ अभी। ये मानो डी ई है, कास्ट है शैडो ऑफ 4.5 मीटर लॉन्ग, ठीक है। तो ये शैडो वो कास्ट कर रही है 4.5 मीटर, और कितनी दूर पे खड़ी है, 3 मीटर के डिस्टेंस पे खड़ी है। ये डिस्टेंस 3 मीटर है, थोड़ा उल्टा बन गया था, ई डी को और यहाँ पे कर देना, ये 4.5 छोटा लग रहा है और 3 मीटर ज़्यादा बड़ा लग रहा है, कोई बात नहीं, उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा आंसर पे। और ये E, E D 1.5 मीटर है, हमें निकालना है ए बी एच, क्लियर। तो मान लिया ये एंगल थीटा है, ये एंगल थीटा है, हमने लगा दिया टेन थीटा का कॉन्सेप्ट, ठीक है, लगाया टेन थीटा कॉन्सेप्ट, कौन से, ट्राइंगल ए बी सी में। तो ट्राइंगल ए बी सी में टेन थीटा, तो इस थीटा के सामने A B H upon base, base क्या है बी सी, मतलब 4.5 प्लस 3 7.5, ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ तक क्लियर। अब अगर बात करें हम triangle E C D, triangle E C D में, ट्राइंगल ई सी डी में टेन थीटा क्या हो जाएगा, इसके सामने E D 1.5 upon base 4.5, solve किया 1/3, मतलब टेन थीटा की वैल्यू 1/3 है। तो इसके लिए भी तो टेन थीटा की वैल्यू 1/3 हो जाएगी, वो चेंज थोड़ी ना होगी। तो इस टेन थीटा की वैल्यू हमने रख दी 1/3, फर्स्ट सेकंड इक्वेशन था 1/3 is equal to H upon 7.5, ये कैंसिल आउट 2.5, तो एच की वैल्यू आ गई 2.5 मीटर। ऑप्शन सी मैच कर रहा है। ठीक है, तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 तक ही करेंगे इस पार्ट में, नेक्स्ट पार्ट में आगे कंटिन्यू करेंगे, तो नेक्स्ट पार्ट में चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो अगर वीडियो आज फर्स्ट पार्ट में हमने 1 से 13 तक किया, सेकंड पार्ट जो अभी कर रहे हो ये 14 से 20 है, लास्ट पार्ट जो थर्ड पार्ट होगा वो कंप्लीटेड होगा इस चैप्टर का। ठीक है, 5-6 क्वेश्चन और बचा है, सिंपल सिंपल सा है, वो C B S E ask question है तो उसको मैं अलग ही रख रहा हूँ। ठीक है, तो वो लास्ट पार्ट होगा। क्लियर है? चलो, तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, और जितने लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल तुम्हें अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना। चलो जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।